आज फिर मुझे याद तेरी आई थी कि आज फिर मुझे याद तेरी आई थी आज फिर मैंने वोही कागज कलम उठाई थी आज मेरी कलम ने लिखने से इंकार कर दिया तुझे कि आज मेरी कलम ने लिखने से इंकार कर दिया तुझे अब तू ही बता गल्टी मेरी कलम की थी या ये भी तेरी बेवफाई थी उसे बेवफा मत कहे कोई भी मेरा काम मैं खुद भी कर सकता हूँ एक सफर शुरू हुआ था मेरा उसके टकराने से फिर ख्वाबों में आने से मेरी नींदों को उड़ाने से कि एक सफर शुरू हुआ था मेरा उसके टकराने से फिर ख्वाबों में आने से मेरी नींदों को उड़ाने से और मेरा सिर्फ उन्हीं के बारे में सोचते रह जाने से फिर कुछ आगे बात बढ़ी तो सुनियेगा कि फिर आगे बात बढ़ाने से उसका नाम पता करवाने से कि फिर आगे बात बढ़ाने से उसका नाम पता करवाने से शोशल मेडिया पर उसे ढूंडने और ढूंडवाने से कि शोशल मेडिया पर उसे ढूंडने और ढूंडवाने से और बड़ी मुश्किलों से निकाला था नंबर उसका कि सुनिएगा कि बड़ी मुश्किलों से उसका नंबर मिल जाने से और पहली बार उससे 2 मिनट 34 सेकंड बात होने पर मेरे दिल को सुकून आजाने से पेट मिलके भी नहीं भरता था मुझसे क्या हिज्र कटेगा रब्बा पेट मिलके भी नहीं भरता था मुझसे क्या हिज्र कटेगा रबा चूमू मैं वो भी तेरे होट जाजा यार अब चीटी नमक में लगे ख्या क्या पता था जनाब बस एक कहानी बनकर रह जाएंगे यह लमहे कुछ बेगाने से कि क्या पता था जनाब एक कहानी बनकर रह जाएंगे ये लमहें कुछ बेगाने से अब कितना भी कहें कितना भी सुनें ये अनसुनें अफसाने से मेरी खामोशी रोक नहीं पाई वो लफ्स वया कर पाने से उसे तो खुद्शे भी बेहतर बनाऊंगा मैं अपने बेटे को शायर बनाऊंगा गुरूर अप तेरा तोरूंगा के तुस्से भी तुस्से भी तेरी तस्वीर में सुन्दर बनाऊंगा तुम्हारी सकूर्टी बस आती रहे जाना हमेशा मुफ्त में पंचर बनाऊंगा अब मुझे क्या ही पता था बहुत हैं आशिक उनके मेरे जैसे तो क्या ही फर्क पड़ेगा मेरे एक के चले जाने से उसे देखा तो हम भी जान पाए हूर का मतलब जो उससे बाते की तो जाने हम मगरूर का मतलब मैं तो पागल था इक औरत के पीछे पूरा पागल था मुझे मालूम तब था ही नहीं शिंदूर का मतलब मालूम थाह मậम उसे था हुआ झाल्सपल, का मतलब हम जो कि टने से एक का औरत की जाने दाय्ना शिंदूर का मतलब झाल झाल